तो हलो बच्चो स्वागत है आप सभी का मैं एक बार फिर से क्राइस कॉर्स के अंतरगत आज जो है सस्टी को पढ़ाने वाला हूँ सस्टी में जो है इतिहास को बताऊंगा और जो भी वेरी वेरी इंपोर्टेंट कॉस्चन है उसको यहीं पर याद करवाएंगे जैसा कि मैंने आपको वादा किया कि आपको बस इस लेक्चर को देखना है और 70-80% तक आपका कॉस्चन यहीं पर याद होगा बाकी बात जो है आप घर पर फिर से रिवीजन किजेगा 100% याद हो जाएगा किस तरह से परना है और किस तरह से याद करना है बस आपको इस वीडियो को देखना है और अपने फ्रेंड लोग को भी जरूर सेयर कीजिए समझ मारी बात तो चलिए हम लोग सीधा अब स्टार्ट करते हैं टाइम को वेस्ट ना करते हुए डाइरेक्ट तो चलिए आज का जो है कॉस्चन आपको नजर आएगा और आपको क्या करना है वीडियो को पॉज कर लेना है रोक लेना है और सारे कॉस्चन को कोपी कलम से राइट डाउन कर लेना है ठीक है अब ये जितना भी कॉस्चन का एंसर है वो सरल लेंग बेज में दिया गया है ओके तो चलिए तो आपको दिख रहा होगा फर्स्ट कोश्चन है कि इटली के एकी करन में मेजनी का क्या योगदान था तो परस्न आपको नजर आगे आओगा साथ में उसका उत्तर भी तो दियान से देखिए परस्ट एक बार हम पढ़ रहे है इटली के एकी करन में मेजनी का क्या योगदान था तो सर्स पहले हमें करना क्या इसका एंसर लिखने के लिए सर्स पहले इसमें आया मेजनी तो हम लोग क्या करते हैं एंसर देने के लिए थोड़ा सा मेजनी के बारे में लिखेंगे ठीक है एक बार हम पर देते हैं इसमें क्या लिखा हुआ है तो कहरा है मेजनी एक महान साहित्यकार गनतामत्रिक विचारों का समर्थक और योग सेनापती था वह हर हालत में इटली का एकी करन करना चाहता था 1831 में इन्होंने येंग इटली नामक संस्था का गठन किया जिसने इटली के की करन में महान योगदान दिया उन्होंने इटली को बिदेशी प्रभावों से मुक्त करने के लिए युबा सदस्यों का संगठन बनाया लेकिन पौप और मेटरनिक के हस्त छेप के कारण मेजनी क को सफलता नहीं मिली और इसके अंदोलन को कुचल दिया गया यह आपका एंसर लिखावा है लेकिन हमको याद कैसे करना है वो आपको बताना है तो इससे हमें की वर्ड को निकालना है की वर्ड जो है की वर्ड जो है मेजनी के बारे में पहले लिखना है तो मेजनी जैस दो ऐलेंगे एक महान सहित्यकार थे खीशा था सहित्यकार वो सहित्यकार लिपकार थे और दो धीक 있는데 जालोगा ध्यू कै Halitika डृशने दीक गंतान्त आंतरिक विचारों के समर्थक थे समर्थक्ति थह चींचे समर्थक फ्लमा क्या था तो फ्लमा ये था मेजनी के बारे पहले लिखेंगे उसके बाद हम बताएंगे पहले इसको याद करो मेजनी साहितिकार गन तांतरिक विचारों के समर्थक और सेनापती तो जरूर याद करना क्यूंकि सेनापती आपको भूलना नहीं है वह कैसा था मेजनी ए कि योग सेनापती थे पती थे सेनापती थे कैसा पती थे सेनापती थे योग सेनापती थे साहतिकार साहतिकार और एक योग सेनापती थे इतना याद हुआ अब उसके बाद आगे हम आपको बताते इन्हों ने क्या करना चाहा इटली के की करन में तो दियान है तो इन्हों ने क्या किया देखो इसमें हम लिखा दे रहे इसनोंने वह हर हालत में इटली का एकी करन करना चाहते थे इसका उद्धिस क्या था एकी करन करना एकी करन करना किसमें हर हालत में इटली का एकी करन करना चाहते थे और उन्होंने क्या किया 1831 में यंग इटली यंग इटली का निर् तर्फ फितलीं संस्था का ईपर डिया को दो मिलगे से लिए आगे अमारे पास प्लिखा होँ वहीं को आप दोखा अर tradisus विदेशी परवाव को रोका ठीक है विदेशी परवाव से मुक्त करने के लिए उन्होंने युबा सदस्यों का संगठन बनाया लेकिन पोप और मेटर्निक के हस्तेचेप के कारण किसके हस्तेचेप के कारण पोप और मेटर्निक मेटर्निक ठीक एस्त्रिया के चांसलर थे यह याद रखना अब देखो हम अब देखो सिंपल सब हम इसको आपको बताते हैं बस आपको इतना यह वर्ड अगर याद रहा तो सिंपल से याद रखना ठीक है तो पहला नमर हमें मेजनी का डिफिनेशन करना इतना अगर याद हो गया तो आपको यह कौशन एंसर हो जाएगा देखो । विचार और योगत शेनापति कैसा सुरुट गया था अपना मन से लगा थे उन्होंने आप कोशें में देखू, कोशें में क्या था? उन्होंने इटली के एक ही करण में महान योगदान दिये? इतना लिख सकते हा? महान योगदान दिये. उन्होंने इटली के एक ही करण में 18 pope here 1831.िस इस भी में, starting एन यऎंग इटली संस्था का गठन किया, जिसमें इसका उद्देश था कि इटली में बिदेशी प्रभाव को मुक्त करना क्या था बिदेशी प्रभाव को मुक्त करना ठीक है ठीक है इसलिए उन्होंने क्या किया सारे युवाओं को क्या किया? एक साथ किया अब युवाओं में जानते ही हो बहुत सारा ताकत होता है है ना हम जो सीले होते हैं युवाओं सब कितना होता है? जो सीले होता है तुम लोग बहुत जो सीले होगे है ना तो युबाओं को क्या किया एक तृत किया लेकिन लेकिन पोप और मेटरनिक के कारण जो है उनका जो है ना उनका ये जो जो ये संगर्स कर रहे थे इटली के एकिकरण में जो उन्होंने संगर्स कर रहे थे उसको क्या किया मेटरनिक के कारण ये क्या किया ये होना और संभव हो तिनी इसके जो सपनाग था, इसको कुचल दिया गया, यानि इटली के किकरन में जो था, सबसे बरा जो था, लेकिन इटली के किकरन में सबसे बरा जो था, बोल सकते हैं, वाधाय, वाधाय पोप और मेटरनिक था, ठीक है, बात समझ माया, याद हुआ, याद हुआ, कोशन की नहीं पहले ये बताओ याद हुआ कि नहीं हम फिर से एक बार बता जा जा रहा है इसलिए आपको याद होना बहुत जरूरी है फिर से देखो हम बता रहे तो मेजनी मेजनी एक महान साहितेकार गंतात्रिक विचारों के समर्थ तक थे और एक योग सेनापती थे उन्होंने इ पुद्देश था विदेशी प्रवाव को क्या करना खतम करना जिसके लिए उन्होंने इटली के युवाओं को क्या क्या है एक अठाक किया लेकिन लेकिन सबसे बड़ी बादा है जो थी पोप और मेटरनिक थे जिसके बज़ए से यह यह जो था इटली का एकिकरन का जो दूसरा प्रस्ण है 1929 इसवी के आर्थिक संकट के किनी तीन कारणों का संचिप्त विवरंदे ठीक है तो हमें जो उस समय 1929 के समय जो संकट हुआ था उसके बारे में हमको लिखना है तो लिख लेंगे पहला लें तो लिख लेंगे इसी को देखके 1929 इसवी के आर्थिक संकट के निम्नलिखित तीन कारण थे तो पहला हम परदते पहला अती उत्पादन बिस पर्थम बिस यूद के समय और उसके बाद क्रिसी के छेत्र में अती उत्पादन हो गई लेकिन उसे खरीद सकने वाला लोग बहुत कम थे इसलिए क्रिसी उत्पाद पड़ी पड़ी सरने लगे जिससे किसानों को बहुत फानी हुई तो पहला इससे पॉइंट हमको देना है तो देखो इससे कीवर्ड निकालते हैं तो देखो पहला यही है कि अती उत्पादन ठीक है अती उत्पादन तो अती उत्पादन से आप याद रखना पहला पॉइंट है तो अती उत्पादन से क्या हुआ तो पर्थम बिस्व यूद के समय और उसके बाद क्रिसी के छेतर में अत्ति उत्पादन हुए यानि कि जब पर्थम बिस्व यूद के बाद किसके बाद पर्थम बिस्व यूद के बाद जो है खेत में अधिक काम होने लगा यानि उत्पादन होलेगा खेत मतलम क्लीसी में क्लीसी में क्या हूआ बहुद उत्पादन हूआ contextual आप इसको अपना सिंपल स्वासा मिया दखना बहुत ऊत्पादन हुआ ठीक है लेकिन बहुत जादध़ कि जैसे कि मार्केट में अगर कोई चीज जादा आ गया तो उसका बहुत जादा गिर जाता है जैसे थंडी है जैसे पहले जो था टमाटर जो था 40-50-60-80-20 तक बिखता था लेकिन जैसे ही जब जादा टमाटर गिरने लगा या को भी गिरने लगा तो उसका जो कीमत है ऑटम अधिक होगा उसका भाव गिर जाएगा और कुछ समय बाद और जादा होगा तो उसको खड़ी देगा भी नहीं खड़ी अधिक है यहाँ पर आपको दिमाग में कहानी याद आया तो उसी तरह इसको चिपका दो तो दिखोगे कि अती उत्पादन पर दम विश्यूद के ब लेकिन हमें उसे खरीद माला लोग बहुत करम था अब दोको उत्पादन अधिक हो गया किशय के according वड़ी ऑगया एक पकादन किया अधिक हो गया लेकिन खरीदने यवाला क्या था फरीदने वह एक्रिदने हुए लेकिन ज्यादा हो गया लेकिन खड़ी दने वला बहुत कम थ हृ फिस विए क्रिस्य उतरफपादन क्या हूए द anthropicase लगए सथर किसान को द्सें काव किसान को बहुत वबढ़ा हानी हुआ अब किसान को किसान को तहनी होगा गटा लग गया तो किसान को पहला नुक्सान ये हुआ समझ मारी बात चलो दूसरा हम बताते तो दूसरा है अमरीका अमरीका दोरा करज लेना देखो 1920 के दसक के मद में बहुत सारे देश ने अमरीका से करज लेकर अपनी युद से तवाह होकर अर्थ्वश्था को नए सिरे से स्विख्षित करने का परियास, परियास किया, अब धियान दिना, पहला नमर्ड देखो, जब युद हुआ था, तो युद के बाद जो था ना, युद के बाद, वही बहला पॉइंट लिखेंगे, युद के बाद जो था, बहुत सारे जो द लिखाए हैं उसी को याद करो बस इसको बिचार को अपने माइंड में रखो क्या हुआ क्या अमरिका जो था ना यह अमरिका था सारे देश को क्या दे रखा था कर्ज दे रखा था क्यों पर्थम 20 यूद में भाग नहीं लिया था और यूद में भाग नहीं लेने के कारण क् यह क्या है कर्ज दे दिया तो कर्ज देने से क्या हुआ अब जो देश था वो अपने आपको क्या किया थोड़ा मरा विक्सित कर पाया विक्सित कर पाया जैसे आप ही है माले हम ही है फल्ला मां हम को हम गरीब थे हमको कुछ रुपिया दिया हम कर्ज लिये और हम एक नया दोक पान खोले और जिस से मेरा दोखान देरे देरे चलने लगा अब क्या हो वहा हूं आले लिया किस अमेरीका ने लिया था कि अ क्वहां पर नहीं संक्त देखने लगए तो तो याद रखनावरड कि अगर नहीं अब अमरिका ने सभी देशों से क्या किया अपना करजा लेने लगा ठीक है जिससे क्या हुआ सभी देशों से करज वापस मागने लगे इससे यूरोप के कई बैंक डूब गए आप किसे लिया यूरोपिये देश जारा बिक्सित था अब ध्यांदना यूरोपिये देश बहुत जादा बिक्सित था और वो भी यूद में सबसे बरा नुकसान उसी का हुआ अब कर्ज को लेगा वही लेगा जो नुकसान किया है अपने आपको अब अमर अमरिका ने क्या किया अमरिका ने सारे यूरोपिये कंट्री को जो कर्ज दे रखा था बापस ले लिया जिसके वबज़े से कहा हुआ वहां का जो बैंक था वह डूब गया ठीक है क्या हो गया बैंक डूब गया यह भी एक बहुत ब़ुद बढ़ा कारण था याद हुआ कर देंगे को दिक्कत नहीं है तिसरा है सस्ते अनाज का उत्पादन इसे पहले पूंट से हे इस दे आनाज का उत्तपादन सस्ते आत यूसा उयुड गया छाalay देखो ये जो था देखो अब रूस और कनाडा रूस और कनाडा कनाडा ने क्या किया सस्ते आनाज का उत्पादन किया क्या क्या किया सस्ते आनाज का उत्पादन किया जिसके कारण यूरोपिय देश तबाह होगे ठीक है जिसके कारण क्रिसी अधारित जिसके कारण जो क्रिसी पर निर्भर था कौन यूरोप देवला देश यूरोप ये देश क्या हो गया तबाह हो गया अब चलो देखो हम बताते हैं किसको याद कैसे करना अब देखो यहां पर सारा कुछ लिखा हुआ है आपको भी इसी तरह से याद करना देखो पहला नमबर बता देते हैं पहले इतीन पॉइंट र को जाने के कारण मिलदी हो जाने के बाद जो है उसको खरीदने व neueLa कि सभ्यां भूक्षब क्रिदने वाली इस झाधे संहा बहुत कम थी समझ मारी बात 16 वा जिसका हुआ लगा सरने से क्या हुआ सरने 25 किसान को बहुत ही जादा नुकसान हो बस इतना याद रखना दूसरा अमरीका दोरा कर्ज लेना तो अमरीका दोरा कर्ज कैसे लिया गया तो यूद हुआ था यूद में जो है न यूरोपिय देश जो था वो अमरीका से क्या किया था कर्ज लिया और अपने आपको किसी तरह से क्या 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 विक्सित किया यह तंदी आपने क्रीजी को धिक उत्पादन किया ठीक है रूज और करेशी कर निर्भर देश थे अबम्हा से आपको याद हो ना पताले परफ यूद सबसे जाद आधिक हुआ लेकिन खरीदने वाला किसंख्या बहुत कम था फिर क्या हुआ अना जो है दिरे-दिरे सरने लगी जिस बज़े से किसान क्या हुआ बरबाद हो गया ठीक है यानि हानी होगे घटा लग गया दूसरा करन्त अमरिका दोरा कर्ज लेना अमरिका जो कर् अब जितना कर्ज लिया था उसमें तो कुछ खतम भी किया था ना तो अपने आपको जो बंक में जमां की अहुआ था रासी को सारे सारे तबाह हो गया जिसी पर निख सा आपका एंसर हो रहे ब्रहेंग कोई均क है तो हमें बोल रहा है स्वतंत्र पड़ाशन क्या है श्वतंत्र भारत में प्रेश की भूमिका क्या है प्रेश चीक है प्रेश समझते हो ना प्रेश वाला तो सिंपल सा बात समझ रहे हो तो कोश्टन एक बार हम पढ़ देते हैं स्वतंत्र भारत में प्रेश की क्या भूमिका स्वतंत्र भारत में प्रेस की भूमिका का वर्नन करें तो इसका एंसल भी हम एक पर पर देते हैं स्वतंत्र भारत में प्रेस की भूमिका महत्पुर्ण है आज की भागदोर एवं तनापुर्ण जीवन सेली में भी प्रेस सिनेमा से लेकर खेल कूद से संबंधी समाचार को छाप कर पाठकों का मनरंजन कराती है आज प्रेस समाज में रचनात्मक का प्रतीक बनता जा रहा है या समाज को परती दिन की उपलब्दियां उपकरनों एबं साधनों से परिचित कराता है या बरतमान राजनिती को साकरात्मक दिसा परदान करने के साथ भरस्टा चार पर करारा प्रहार करने का प्रियास करता है तो इस तरह से हम बोल सकते हैं कि स्वतंत्र भारत में प्रेस की भूमिका है in तो इसमें व네 क्या देखा तो को इस चीज़ को अपने मन से भी लिख सकते हो है ना श्vos अजवारी बात Links में क्या होगा तो पहला हम इसका एंजर मалогत को कीवर्ड निकाल देतें तुम लोग ताकि असान हो जांए स्वातंत्र भारत M00 fellows की तनापुर्ण जीवन सेली में अगर आपको यह वर्ड नहीं याद रहे तो बोले गए आज कल के समय में इतना याद रख सकते हो ना आज कल के शमय में ठीक है यह हम आपको बता दे रहे अब भागदोर और अगर याद हो गया तो अच्छी बात है भागदोर एवं तनापुर क्तिम जीवन सेली में आज कल के समय में प्रेस की जो भूमिका है आप प्रेस जो है सिनेमा से लेकर अब देखो एक वार्ड हैं अब धिमाग नोगन का सीनेमा से लेकर अब प्रेस जो नाम है न उसको आदमाorer निवबुट वडह क्यों सिनेमानि वगया cinema news से लेकर आप देखो। खेल कुल जानते हूं न हुं सचर्टिन तंदूलकर विराट कोहली जो खेल रहा है। यहां कि क्येलगूद खेल कूद तक, ठीक है, समझ मारी बात, से संबंधी समचार को छाप कर पाठकों का मनोरंजन करता है, का शमाचार, शमाचार, छाप कर, क्या करके, छाप कर, क्या करता है, मनोरंजन करवाता है, मनोरंजन, किसका मनोरंजन, पढ़ने वाला, पाठक, पढ़ने वाले को, पाठक का चलो पाठक लिख देते भी यह तरल जाएग़ पाठको ॠ पाठको का मनोरंजन कड़ाता है ठीक है पाठक mortar समाज में रचनात्मक का परतिक बनते जा रहा हुए अब रचनातमक अब रचना सा अब देखो यहां पर यह क्या आफ देखो इसंहें हमें यह बताना है कि हमें आप देखो यह थोड़ा सा सब्द अजीव है अपने सब्द में लिखो गए तक कोई दिक्त तो भरस्टा चार से लेके ठीक है राजनीती की अच्छी अच्छी बातों के साथ साथ अच्छी अच्छी बातों को बातों को साथ साथ क्या करता है साथ साथ भरस्टा चार भरस्टा जार वर्ष्टा चार करानयका पूर्यास करता है कराणरं कराला प्रहार याद कर लेना अब धिम billion बता रहें आपको में आप उस्थद बोल है वह भी आप रोक रोख के आप लिख सकते हैं देखो पहला सब्द बोला था लिखना वही लिख दो हमने क्या बोला कि स्वतंत्र भारत में प्रेस की जो है जो भूमिका है घ्या महत्पूर्ण है अब हमने बोला आज कल के समय में आज कल के समय में प्रेश जो है सिनेमा से लेकर खेल कूद का जो समचार जो है छापकर पाठकों को क्या करवाता है मन औरंजन कराने का प्रियास कर रहा है कराता है तदा आज समाज का वाज छोटा सो छोटा नियूज हो या राजनेतिक की अच्छी खबर हो या फिर उसकी भरस्टा चार की बात हो वो सभी हमारे प्रेस के द्वारा हम उसको क्या करते सुनते हैं और हैना भरस्ता चार पर भी जो है करारा प्रहार कराने की कोशिस करता है कौन भारत जो न्यूज है यानि प्रेश जो है प्रेश रिपोर्टर जो है उसकी बात हम कर रहे हैं बस आप इतना लिख दीजेगा कोई दिक्कत ने बहुत सिंपल है एक बार हम आप बता जाते हैं तो सवतंद्र भारत में प्रेश की महत्पूर्ण भूमी का है आज कल के समय में प्रेश जो है प्रेश जो है सिनिमा से लेकर खेलकूद का समचार छापकर पाठकों को क्या करुबाद ही है मनरंजन करुबाद यह तथा समाज का वज़ छोटी से छोटी तथा दस्टचार का भी करारा परहार करा रही है। इस तरह से हम बोल सकते हैं कि अब आप बहुत ही अच्छा प्रसन है, बहुत ही इजई कर दिये। आप याद कर सकते हैं। अब बाकी बात जो हम लिखे हुए, वो भी अगर याद के लिए तो वो सुन्दर राइटिंग है, ऐसे नमबर इसमें कोई ने काटने बाला है, ठीक है, मतलब सुन्दर सब्दों का वहाँ पर लिखा हुआ, ये सब्द अपना है और कोई बात नहीं है.